ये है Minecraft का एक नॉर्मल village और आज मैं इसे transform करने वाला हूँ। एंड ये बिल्कुल भी इजी नहीं होने वाला क्योंकि ये है एक hardcore Minecraft वर्ल्ड जिसमें अगर मैं एक बार भी मरता हूँ तो मैं डेड हूँ। तो ओके प्रो आर्मी, सबसे पहले मुझे काफ़ी सारी मेहनत करनी होगी और मेहनत ये वाली नहीं, माइनिंग वाली मेहनत, क्योंकि मुझे कई सारी डबल चेस्ट को फुल करना पड़ेगा। तो चलो ज़्यादा टाइम नहीं लगाते। एंड जिन लोगों ने मेरी लास्ट स्ट्रीम देखी थी Minecraft hardcore वर्ल्ड की, तो उन्हें पता होगा कि ये सब सामान मुझे कैसे मिला था, कितना लकी वर्ल्ड रहा था मेरे लिए। एंड ये है लावा पूल जो मुझसे ख़राब हो गया था पोर्टल बनाते हुए, तो मैंने एक तो मैंने अलग से ऑब्सीडियन तोड़ लिए थे। एनीवेज, अभी फ़िलहाल जल्दी से चलते हैं नेदर में। एंड जब मैं नेदर में जाता हूँ मुझे पता नहीं होता कि मेरा स्पॉन होने वाला है सोल सैंड पे। एंड मेरे सामने ही काफ़ी सारा नेदर होता है तो मैं उसे तोड़ने लग जाता हूँ, बट इतना ज़्यादा फ़ोन लैग करता है कि पता ही नहीं चलता कि मैं तोड़ भी पा रहा हूँ कि कुछ नहीं तोड़ पा रहा, बट वो कलेक्ट हो जाता है बाद में। एंड जब मैं तोड़ रहा होता हूँ तभी मुझे पता भी नहीं होता कि अभी क्या होने वाला है। पहली बार में तो मैं उसे इग्नोर कर देता हूँ, मैं सोचता हूँ अपनी माइनिंग पे ध्यान दूँ, स्केलेटन तो मारता ही रहेगा, बट जब वो दोबारा मुझे हिट करता है तो मुझे इसे मारना ही पड़ता है। एंड सिर्फ एक स्केलेटन ही नहीं, आगे घास भी आ जाती है। घास को तो अभी मार के आया, तो मैं इसे मारना चाह रहा था, अभी यहाँ से भागना पड़ेगा। मेरे पास शील्ड भी नहीं है, खाना भी नहीं है। वो कितने स्केलेटन है इधर, लुक एट दैट, कितने स्केलेटन है। मैं, अ, मैं ओवरवर्ल्ड में जा रहा हूँ गाइस, अभी जल्दी से आके शील्ड और खाना अपने पास होना चाहिए, वो मेरे पास है नहीं, जल्दी से लेके आता हूँ। मैं बच गया बस वहाँ से। अब शील्ड लेनी पड़ेगी। मैं शील्ड भूल कैसे गया मुझे समझ में नहीं आया। बस ना शील्ड है ना कुछ खाना। ये मेरा घर यही वाला था। जल्दी से अंदर चलता हूँ और यहाँ से शील्ड ले लेता हूँ। चेस्ट में मैंने रखी होगी फिर तो, अगर मेरे पास नहीं है तो। एंड देन मुझे पता चलता है कि शील्ड मेरी इन्वेंट्री में ही थी और सिर्फ शील्ड ही नहीं, मेरे पास काफ़ी सारा खाना भी था। मैं उस टाइम काफ़ी लड़ सकता था, बट मैंने ध्यान ही नहीं दिया इन्वेंट्री पर। एनीवेज, जो हुआ सो हुआ। अब मुझे दोबारा जाना पड़ेगा नेदर एंड लड़ना पड़ेगा स्केलेटन से और काफ़ी सारे फिर नेदर माइन करने, और सिर्फ नेदर ही नहीं और भी काफ़ी चीज़ें चाहिए। तो मैं बस दो मिनट में मिलता हूँ। इतने सारे घंटों की मेहनत, अरे बंद हो जाओ, छोड़ो। इतनी सारी घंटों की मेहनत करने के बाद मेरे पास डबल चेस्ट भी भर गई थी एंड एक मेरी एक्स टूट गई थी और पिकैक्स टूट गई थी। तो एक्स को तो मैं क्राफ्ट कर लेता हूँ, पिकैक्स मैं दूसरी अपनी फॉर्च्यून वाली अपने पास रखूँगा। ये सब मैंने कलेक्ट कर लिया है एंड सिर्फ यही नहीं, काफ़ी सारे वॉर्ड बायोम भी मिल गया था, तो वॉर्ड बायोम के लॉग्स एंड सैंड और काफ़ी चीज़ें कलेक्ट कर ली है मैंने। ओवरवर्ल्ड से करी थी सैंड तो ऑब्वियस है। एंड क्योंकि ये जो transform करने वाला हूँ मैं नेदर की थीम में करने वाला हूँ, तो इसमें मुझे रेड ग्लास भी चाहिए होगा, जिसके लिए मैं डाई बना लेता हूँ।
एंड इस सबको चेस्ट पे रख देता हूँ। अभी मैं फ़िलहाल क्या करूँगा, अपनी इन्वेंट्री में काफ़ी सारा सामान नहीं रखूँगा क्योंकि इतना स्पेस नहीं है। तो जो ज़रूरी सामान होगा खाली वही रखूँगा क्योंकि अभी इन्वेंट्री में स्पेस नहीं होगा और जो मैं तोड़ूँगा वो भी इन्वेंट्री में आएगा। ओके गाइस, फ़िलहाल मैंने इन्वेंट्री में अपना सारा ज़रूरी सामान रख लिया है। अब मैं स्टार्ट करता हूँ इस वाले village के एक हाउस से। तो जल्दी से ये तोड़ लेता हूँ इसमें, क्योंकि टाइम तो लगेगा, बट ये से जो बनाने वाला हूँ ना, रिजल्ट आप देखते रह जाओगे। अभी मेरे माइंड में कुछ भी नहीं है, मैं जो बनाऊँगा सब रैंडम बनाऊँगा। अब यहाँ पर सिर्फ एक लॉक तोड़ना था और उसके बाद ये पूरा घर टूट गया है। उसके बाद मुझे इस हाउस को रिबिल्ड करना था और डिज़ाइनिंग क्योंकि मेन है तो वो भी करनी थी, जिसमें मैंने कुछ सोच के रखा नहीं था, बट वो तो अपने आप हो ही जाना था क्योंकि जब करेंगे इतना सामान था तो कुछ ना कुछ रिजल्ट जो भी आएगा इतना पता था कि कुछ अच्छा ही आएगा। एंड यहाँ थोड़े से प्लैंक्स लगा देता हूँ ऊपर रूफ में, अच्छे लगेंगे। एंड अब चलो नीचे चलते हैं, वाटर पे कूदूंगा। ओके सो अब मैं लगा देता हूँ प्लैंक्स ज़मीन पर, क्योंकि मैंने जब रूफ पे प्लैंक्स लगाए तो आई थिंक यही ज़्यादा अच्छा लगने वाला है। और साइड में नेदररैक लगा देता हूँ, कितना अभी से ही अच्छा लग रहा है। अभी तो एक ही साइड कंप्लीट हुई है, जब ये चारों साइड कंप्लीट होगी ना तब देखना। अभी फ़िलहाल इधर नेदररैक लगा देता हूँ पूरे साइड पे, दूसरी साइड भी कंप्लीट हो गई एंड थर्ड साइड भी कंप्लीट कर देता हूँ। मैं नेदररैक जो फालतू में प्लेस हो रहे हैं बाद में ये तोड़ दूंगा। अभी यहाँ पे ग्लास लगेंगे और यहाँ पे ना नेदररैक मैं पूरे में नेदररैक नहीं करूँगा, यहाँ पे थोड़ा सा अलग डिज़ाइन होगा। जैसे इधर आएगा नेदररैक और बीच में डोर लगा दूंगा एक, एंड मैं सोच रहा हूँ थोड़ा सा ना ट्रैप डोर भी लगा दूँ तो अच्छा लगेगा। ओके, यहाँ पे स्टेयर्स लगा देते हैं जाने के लिए एंड ये अभी से ही काफ़ी अच्छा लग रहा है। इधर ग्लो स्टोन लगा देता हूँ सारे कॉर्नर्स में। मैंने कुछ अभी प्लानिंग करी नहीं है, बट जैसा अच्छा लगेगा वैसे ही। अभी थोड़ा सा सिंपल लग रहा है, कैसा लग रहा है बॉक्स है, थोड़ी डिटेलिंग ऐड करनी पड़ेगी। और ग्लो स्टोन भी मैं ना सारे कॉर्नर्स में लगा देता हूँ, इधर भी इधर भी, डन। एंड मेरे पास एक बेड भी था, मैं यहाँ पे वो भी लगा देता हूँ। अभी ये काफ़ी सही लग रहा है अंदर से तो। एंड अब डिज़ाइनिंग में टाइम लगेगा तो अब वो कर लेता हूँ। ओके गाइज, ये लास्ट ब्लॉक है नेदररैक का और इसके बाद रूफ कंप्लीट हो जाएगी। रूफ कंप्लीट हो गई एंड ये अभी से ही काफ़ी सही दिख रहा है। सिर्फ थोड़े से ट्रैपडोर्स और लग जाए ना तो इसके काफ़ी अच्छा लुक आ जाएगा। ट्रैपडोर्स और मैं सोच रहा हूँ फेंसेस भी ऊपर नीचे लगा देता हूँ। और मैंने ओके ट्रैपडोर भी क्राफ्ट कर लिए थे तो ये भी लगा देता हूँ। ये सारे कॉर्नर्स में ना मैं ओके ट्रैपडोर लगाने वाला हूँ और जो बीच में नेदररैक है वहाँ पे मैं लगाने वाला हूँ वॉर्ड वाले ट्रैपडोर। ये काफ़ी अच्छे लगते हैं। एंड यहाँ पे मुझे इस कुछ करना पड़ेगा, इधर क्या करूँ, ये लगा देता हूँ अगर ये अच्छा लगेगा तो, क्योंकि मैंने ये भी डेकोरेशन के लिए लिया था ना।
वैसे बढ़िया लग रहा है, बस लेने में जो हालत ख़राब हुई थी वो मैं जानता हूँ कि क्वार्ट्ज ब्लॉक कितने आसानी से मिल तो जाते हैं, लेकिन जो इन्हें माइन करने में टाइम लगा ना, बहुत ज़्यादा टाइम लग गया इन्हें माइन करने में, क्योंकि इतने सारे माइन करें। एंड ओक फेंस के बिना कोई भी घर की डेकोरेशन डिज़ाइनिंग बेकार लगती है, तो ओक फेंस तो हम यूज़ करेंगे ही। और मैं सोच रहा हूँ बीच में भी कुछ अलग करा जाए ना, काफ़ी सिंपल लग रहा है। यहाँ पे भी अगर मैं ये लगा दूँ तो काफ़ी अच्छा लगेगा। बस बीच में एक रेड कलर का ग्लास और आ जाए तो और मज़ा है। मेरे पास ग्लास है नहीं अभी, और कुछ कर सकता हूँ तो मैं देखता हूँ। अभी इस साइड भी अभी कंप्लीट करनी है, तो मैं जल्दी से सारी साइड कंप्लीट करता हूँ। ओके, ये डोर भी कंप्लीट हो गया एंड हमारा हाउस हो चुका है कंप्लीट। काफ़ी बढ़िया लग रहा है। मैं सोच रहा हूँ पर्सनल हाउस ऐसे ही बना लूँ क्या। वेट वेट, इसमें मैंने अभी ग्लासेस तो लगाए नहीं क्योंकि विंडो अभी खाली खाली लग रही हैं। ग्लासेस की तो अपने पास कमी है नहीं, काफ़ी सारे ग्लासेस स्टैक के स्टैक रखे हुए हैं और इसमें ज़्यादा से ज़्यादा तीन ही ग्लास लगेंगे, तो मैं ले लेता हूँ, एक स्टैक ले लेता हूँ क्योंकि स्पेस अपना वन स्लॉट का ही लेगा। अब मेरा ये हाउस पूरे village में सबसे यूनिक दिख रहा था एंड डेफिनेटली ये सबसे अच्छा भी लग रहा था। तो बस मैंने साइड वाला घर को भी तोड़ के बिल्कुल वैसा ही एक दूसरा हाउस भी बना दिया। एंड इसमें भी थोड़ा सा टाइम तो लगा, बट मुझे पता था कि रिज़ल्ट बहुत अच्छा ही आने वाला है। जब मेरे आसपास के सारे हाउसेस इतने अच्छे होंगे तो वो मेरे पर्सनल हाउस की भी रौनक बढ़ा देगा। एंड हाउस बनाने के बाद मैंने डेकोरेशन भी बिल्कुल डिट्टो वैसी कर दी थी जैसे बराबर वाले हाउस की है। अब ये हाउस बिल्कुल बढ़िया लग रहा है। गाइस फाइनली दोनों हाउस कंप्लीट हो चुके हैं, बस थोड़ा सा एक ब्लॉक आगे आ गया है, ये मैंने ध्यान नहीं दिया। एंड ट्रैप डोर्स भी लगाने हैं अभी इसमें, तो एक ये ट्रैप डोर एक इधर। आई थिंक अब ये पूरा कंप्लीट हो गया है। एंड बेड मेरे पास है नहीं, तो बेड तो एक हाउस में होने ही चाहिए, नहीं तो विलेजर्स होएंगे कैसे। तो काफ़ी सारे बेड है मेरे पास, मैं यहाँ से ले लेता हूँ। विलेजर्स के लिए बेड तो होना ज़रूरी है। और मैं ना बाद में एक ही हाउस में दो तीन बेड लगा दूंगा ताकि काफ़ी सारे लोग रह पाए इसमें। और ये हो गया कंप्लीट। अभी इसमें कुछ भी नहीं रहता ना, नहीं अभी ग्लासेस रहते हैं, अभी मुझे ग्लासेस लगा देने होंगे। यहाँ पे एक ग्लास, सेकंड एंड थर्ड। अब बस रूफ को भी कंप्लीट कर देता हूँ प्लैंक से, और ये हाउस हमारा कंप्लीट हो गया है। तो सेकंड हाउस भी कंप्लीट है, फर्स्ट हो गया था। अब मुझे अपना घर बनाना पड़ेगा एंड, एंड वो काफ़ी बड़ा घर है तो इतना टाइम लगने वाला है, मैं उसे रिकॉर्ड भी नहीं कर सकता। फ़िलहाल तो ये दोनों इतने अच्छे घर लग रहे हैं, लेकिन अभी तो और भी अच्छा घर बनाना है। तो मैं आपसे जल्दी से मिलता हूँ अपना पूरा हाउस रीबिल्ड करके। एंड देन मैं अपना हाउस बनाने लग गया एंड मुझे लग रहा था कि उसमें बहुत टाइम लगेगा, बट उससे भी ज़्यादा टाइम लगा। बट आपने सुना ही होगा, बिग थिंग्स टेक टाइम। तो अब देखना कि कैसा रिजल्ट आया उसका। ऑल राइट गाइस, तो ये है मेरा घर एंड लिटरली ये मेरे सर्वाइवल सीरीज से भी ज़्यादा अच्छा है। जो डेकोरेशन इसमें हुई है, डिज़ाइनिंग इसमें हुई है, मुझे भी नहीं पता मैंने कैसे कर दी। ये जो ट्रैपडोर्स एंड ये जो कॉम्बिनेशन है रेड एंड ग्रीन का, ये काफ़ी अच्छा लग रहा है। एंड मैंने अपने सामने भी एक और हाउस बना दिया है।
एंड आप बताना कमेंट में कि फेंसेस वाला डिज़ाइन कैसा लगा। मैंने आज तक कभी भी ये डिज़ाइन देखा नहीं क्योंकि मैंने खुद ही ये डिज़ाइन बनाया, मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा था। और ये ग्रास हटाओ सामने से, एक बार पूरा लुक देखो घर का क्या आ रहा है। प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना कि ये वीडियो कैसी लगी एंड स्पेशली मेरा जो पर्सनल हाउस है ये कैसा लगा। फ़िलहाल मैं ये बेड जो है ये अंदर लगा देता हूँ क्योंकि विलेजर्स हो जाएंगे। और एक बार लुक देखो इसका क्या लग रहा है। मैं सोच रहा हूँ यहाँ पे ना पाथ भी बनाऊँ, तो कमेंट में ज़रूर बताना कि इसका पाथ कैसा होना चाहिए, क्योंकि आगे सिंपल सिंपल से ग्रास अच्छी नहीं लग रही। एंड क्वार्ट्ज ब्लॉक भी काफ़ी यूनिक लगते हैं, तो मैंने ये लगाए हैं, एक शेल्फ लगाई है और यहाँ पे लैडर्स है। पूरा मैंने रेड एंड ग्रीन वही नेदर थीम ही बनाई है। एंड ये हमारी है बालकनी। तो कमेंट में ज़रूर बताना कि वीडियो कैसी लगी एंड घर कैसा लगा। और मैं 10 days 10 वीडियोस challenge कर रहा हूँ, तो आपके लिए और भी वीडियो रोज़ आती रहेंगी, तो मुझे सपोर्ट करते रहना बस। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर देना। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।